सावन का महीना जल्द ही समाप्त होने जा रहा है। 19 अगस्त 2024 को शिव भक्त सावन का अंतिम सोमवार का व्रत रखेंगे। सावन के महीने में सभी शिव भक्त शिवजी की आराधना करते हैं। कुंवारी कन्याएँ और महिलाएँ समेत अपने सुहाग के लिए सावन के सोमवार के व्रत करती हैं। श्रावण मास में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने का विधान बताया गया है। इस साल सावन का ये महीना 22 जुलाई सोमवार के दिन से शुरू हुआ था, जबकि श्रावण मास का अंतिम सोमवार 19 अगस्त को पड़ने जा रहा है। इस बार सावन के चार नहीं, पाँच सोमवार पड़ रहे हैं। 19 अगस्त को ही रक्षाबंधन का त्योहार भी है। ऐसे में कई लोगों के मन में इस बात का कंफ्यूजन है कि क्या 19 अगस्त को रक्षाबंधन के दिन भी रखना सोमवार का व्रत रखना चाहिए या नहीं। श्रावण मास की समाप्ति सावन पूर्णिमा के दिन होती है। इस दिन यानी श्रावण पूर्णिमा के दिन रक्षाबंधन, संस्कृत दिवस, नारली पूर्णिमा और गायत्री जयंती का त्योहार भी पड़ने वाला है। इस बार ये दुर्लभ संयोग बन रहा है कि सावन का महीने का समापन भी सोमवार के दिन हो रहा है। इस दिन यानी रक्षाबंधन के दिन सावन का पांचवा और आखिरी सोमवार भी है। सावन का सोमवार का आखिरी व्रत 19 तारीख यानी पूर्णिमा के दिन किया जाएगा। रक्षाबंधन के दिन ही श्रावण मास की समाप्ति हो जाएगी। ऐसे में जो लोग सावन सोमवारी व्रत या सोलह सोमवार का व्रत रख रहे थे, उन्हें रक्षाबंधन के दिन भी सोमवार का व्रत रखना होगा। अगर आप रक्षाबंधन के दिन पड़ने वाले सोमवार का व्रत नहीं करते हैं तो सावन के सोमवार का व्रत रखने का संकल्प जो अपने लिया था, वह अधूरा रह जाएगा। इसके अलावा श्रावण मास के आखिरी दिन व्रत रखने के बाद व्रत का उद्यापन जरूर करें, तभी आपको व्रत का संपूर्ण फल मिल पाएगा। रक्षाबंधन की तिथि 19 अगस्त की सुबह तीन बजकर चौवालीस मिनट पर शुरू होगी और देर रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर इस तिथि का समापन होगा। इस साल राखी बांधने के लिए सुबह का कोई मुहूर्त नहीं है, क्योंकि सुबह में भद्रा काल लगा है। 19 अगस्त 2024 को सुबह पाँच बजकर तिरपन मिनट पर भद्रकाल शुरू होगी और दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट पर समाप्त होगी। ऐसे में राखी बांधने का समय एक बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होकर चार बजकर बीस मिनट तक रहेगा। श्रावण मास का संबंध भगवान शिव और माता पार्वती के संबंध से जुड़ा है। पौराणिक कथाओं के अनुसार इस महीने में माता पार्वती ने भगवान शिव को अपने पति के रूप में पाने के लिए कठोर व्रत किया था। इस तप के फलस्वरूप ही इस माह में माता पार्वती और शिवजी का मिलन हुआ था। ऐसा कहा जाता है कि इसी कारण सावन का महीना भगवान शिव का बेहद प्रिय है। इस पूरे महीने सभी भगवान शिव को जल अर्पित करते हैं। धार्मिक मान्यता है कि इस दौरान भगवान शिव अपने भक्तों की हर मनोकामना पूरी करते हैं।